लोगतंत्र सुरुक्षा पार्टी के संरक्षक और कुरुक्षेत्र से सांसद राजगुमार सैनीस वक्त हमारे साथ मौझूद है बलिया वाला गाउं जो टोहाना के अंदर पड़ता है वहाँ पर जाती है हिंसा की जो सूचना है वो सामने आई हैं आप जाती हैं इंसा की बीडितों से मुलाकात करने हिसार पहुचें जिस परकार की विवस्ता ने परदेश के अंदर जनम ले लिया है ये पिछले आज का नहीं है पिछले 45 साल से इस परदेश के अंदर आइस्ता आइस्ता सिस्टम कैप्चर होने की वरत जन glue से सासन पर जनमें जिन लोगों का दबदबा आब वो किसी के उपर भी हमलावर होकर के चाती करने के बाद उसी को फसा करके खड़ा कर देते हैं और ऐसे ऐसे आरोप गड़े में डाल देते हैं जो कहीं कोसों दूर भी नहीं होते हैं ऐसी ही घटना ये पिछले छे माज से चल रही है चार चार बार पिटने के बाद एक समाज के लोगों ने हाय तोबा करते हुए जब अपने किसी इनसाफ के लिए कहीं गुहार लगाई भी तो इनसाफ मिला नहीं वे बस्ता ठीक जब तक नहीं होगी जब तक लोग इनसाफ को बोपोती बना करके रखेंगे और इनसाफ जब तक मरता रहेगा तो ये तांडब होते रहेंगे जो लोग आज ताकतवर हैं तो जो नीचे ताकत के नीचे बोने बन गए हैं ये आज जो लोगों का हजूम है जो हमारे साथ जुड़ा ये कहीं ना कहीं वो लोग हैं जो तरस्त रहे इसी वज़ा से हमने इन भाईयों की सतीती का जैजा लेने के लिए जो इनके ओपर आरोब भी लगे पुलिस वाले बीच बचाओ आए भी उनको भी चोटें आई उसके बाप जूद भी इनको पैरलल के साके खड़ा किया जिसकी लिए हम लड़ाई लगे तो आना के बलियावाला गाओं में ये घटना आखिर क्या हुई है जिससे जाती है हिंसा का नाम दिया जा जा ये च्छे माजसें जिस परकार से सेनी समाज के लोगों ने वहां पर जो अपने पिछे कोई पैसे के लेने देन की बात आई या कोई लड़की के छिड़ चाड की बात आई जब कोई दुकानदार अपने पैसे मांगता है तो ताकत वर आदमी उसे धमका देता है और आरोप लगा देता है चेड़ चाड़ के ये ऐसी ही इसी परकार की घटना ये भी है लेकिन एक जाती है घटना इस परकार से उन लोगों को उजाडने के लिए कमजोर लेटर पर जो है ना सांसें दी जा रही है पता नहीं वो जिंदा है भी ये नहीं इसका हायराथ हरोटी के पास तो हम खुलासा करेंगे ही करेंगे लेकिन भविश्या में इस परकार की जो घटनाएं बढ़ती जा रही है इनको कंट्रोल करने के लिए हम सड़कों पर भी उ याना एक तरीके से सहम उठा है जिस भी घटना के अंदर जा पानी पते एक बच्चे के साथ अमानविया वफार हुआ उसके अमानविया क्रित्य उसके साथ क्यूआ उसमें भी वही लोग है जो कोशली में घटना घटी उसमें भी वही लोग है जो बलिया वाले में घटना रहेंगे ये ऐसास उनको होना चाहिए कि जब भी किसी को ज़्यादा प्रेसराइज कर दिया जाता है तो एक वार बलाश्ट से उपर सिमा निकलती है तो अना के बलियावाला गाउं में जाती है हिंसा के पीडितों से मुलाकात करने का काम राज कुमार सैनी ने किया तो तुक ये कह रहे हैं कि जो लोग ताकतवर हैं वो कमजोर को डराने और धमकाने की कोशिश ना करें क्योंकि अगर इस तरह की कोशिशें होती हैं तो वो इस संगर्ष के लिए आगे बढ़ेंगे इस लड़ाई को लड़ने का काम करेंगे कैमरमेन विशाल की साथ महेश कुमार टोटल नियूज विसाथ